आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Hello everyone, तो हमारे पास क्वेश्चन है जिसमें हमें क्या है integration I equals to जो है हमारे पास two sine x divided by three plus sine two x d x. तो हमें इसे सिंप्लीफाई करना है, मतलब integration निकालना है, सॉल्व करके क्या आएगा। तो अगर हम देखें हमारे पास दिया है I equals to integration two sine x whole divided by three plus sine two x और है हमारे पास डी एक्स। तो अगर हम इसे सोल्व करें तो सबसे पहले हम sine x two sine x को लिखेंगे sine x plus sine x और इसमें प्लस कोज एक्स और माइनस कोज एक्स करेंगे तो हमारे पास आएगा I equals to integration sine x plus का कोज एक्स और प्लस का साइन एक्स माइनस का कोज एक्स। इसको सोल्व करते हैं तो हमारे पास आ क्या जाएगा sine x plus sine x two cos x, cos x से कोज एक्स कट जाएगा तो यही आएगा। और नीचे हमारे पास है थ्री प्लस का साइन टू एक्स, ठीक है, और हमारे पास है डी एक्स। तो अगर हम ये और ये अलग अलग करके लिखे तो हमारे पास आएगा sine x plus cos x divided by three plus sine two x, sine x minus cos x divided by three plus sine two x. तो अगर हम इसको करके लिखे तो हमारे पास आ जाएगा I equals to integration sine x plus का कोज एक्स डिवाइड में three plus sine two x और यहाँ पे प्लस में साइन एक्स माइनस का कोज एक्स, ये भी integration ऐसे अलग सेपरेट हो जाएगा integration, divided by three plus sine two x और ये हमारे पास डी एक्स और यहाँ भी है हमारे पास डी एक्स, ठीक है। तो अगर हम आगे सिंप्लीफाई करें तो हमारे पास है integration sine x plus का कोज एक्स, ये तो हमारा न्यूमिनेटर में है और डिनोमिनेटर में देखें तो हमारे पास ये होगा फोर माइनस वन प्लस का साइन टू एक्स, इसको लिख सकते हैं हम। और यहाँ पे अगर हम लिखें sine x minus cos x divided by two plus one plus का sine two x d x, ये हो गया हमारे पास। तो हमें पता है कि हमारे पास एक आइडेंटिटी होती है, आइडेंटिटी नहीं तो हम इसको ही लिख सकते हैं sine x minus cos x का स्क्वायर होता है हमारे पास साइन स्क्वायर एक्स प्लस का कोज स्क्वायर एक्स माइनस का टू साइन एक्स cos x, sine square x plus cos square x तो हमारे पास वन हो जाएगा और ये रह जाएगा इसको two sine x cos x होता है साइन टू एक्स, तो ये वन इस अगर माइनस कॉमन लेंगे तो ये आएगा one minus sine two x, उसको हम लिख सकते हैं sine x minus cos x का स्क्वायर। तो अगर हम ये यहाँ पे अप्लाई करें तो हमारे पास आ जाएगा integration I equals to sine x plus का कोज एक्स डिवाइडेड में फोर को लिख सकते हैं हम टू का स्क्वायर और माइनस कॉमन लेंगे तो हमारे पास बचता है one minus sine two x, जो कि हमारे पास हो जाएगा sine x minus cos x का square, sine x minus cos x का स्क्वायर। ये तो इधर हो गया। अब इधर वाले को सोल्व करें तो जैसे कि हमें पता है sine x plus cos x का अगर हम स्क्वायर सोल्व करें वो क्या आएगा, साइन स्क्वायर एक्स प्लस का कोज स्क्वायर एक्स प्लस का two sine x cos x, जिसको साइन टू एक्स से लिख सकते हैं, तो ये हमारे पास आ जाएगा one plus sine two x. तो यहाँ पे one plus sine two x को हम लिख सकते हैं sine x plus cos x का स्क्वायर, तो हमारे पास आ जाएगा sine x minus cos x divided by two plus sine x plus cos x का स्क्वायर इंटू में डी एक्स है ही, तो ये आ गया। अब हम इधर से sine x minus cos x को टी लिखेंगे, इधर sine x plus cos x को यू लिख लेंगे। तो अगर हम sine x minus cos x को टी लिखते हैं तो हमारे पास साइन का दोनों साइड डेरिवेटिव करेंगे तो कोज एक्स प्लस का साइन एक्स कोज एक्स का माइनस साइन एक्स, तो minus minus plus d x d t हो जाएगा। तो हमारे पास अगर हम इस integration में सोल्व पुट करें तो आ जाएगा I equal to integration sine x cos x plus sine x d x ऊपर लिखा है, यहाँ पे हमारे पास डी एक्स, तो ये डी टी हो गया। और ये लिखा है हमारे पास टू का square minus sine x minus cos x हमने लिया टी, तो ये हो जाएगा टी का स्क्वायर। और अगर हम ये वाली साइड सोल्व करें तो sine x plus cos x को अगर हम टी ले तो हमने लिया यू ले लेते हैं, sine x plus cos x को अगर हम यू ले ले तो हमारे पास आएगा साइन का कोज एक्स माइनस का sine x d x equals to d u. तो अगर हम पहले बाहर माइनस निकाल ले तो हमारे पास आएगा integration minus of cos x minus sine x whole divided by two plus sine x plus का कोज एक्स इंटू डी एक्स, तो यहाँ यहाँ स्क्वायर है। तो अगर हम, हम अगर हम अब ये वैल्यू पुट करें तो हमारे पास आएगा I इक्वल्स टू इधर तो हमारे पास d t divided by two square minus t square plus का integration यहाँ पे आ जाएगा डी यू, नीचे आ जाएगा रूट टू का स्क्वेयर प्लस का यू स्क्वेयर, ये आ गया। तो इसको फर्दर सोल्व करें, I equals to integration d t divided by two square minus का t square minus integration d u divided by root two का स्क्वेयर प्लस यू का स्क्वेयर। अब हमारे पास ये सब स्टैंडर्ड फॉर्म में बन गया है और हमें पता है हमारे पास integration होता है वन अपॉन में a square minus x square का होता है। तो यहाँ पे अगर हम लिखे I equals to हो जाएगा वन अपॉन में two a, two a, a हमारे पास टू, फिर होता है log of a plus x divided by a minus x. तो हमारे पास a plus x means two plus t divided by two minus t, ये आ गया। और यहाँ पे होता है ये हो गया डी एक्स वन अपॉन में x square plus a square होता है वन अपॉन में a that is root two into में tan inverse of x by a, tan inverse of x by a that is u by root two, ये हो गया हमारे पास। तो अब हम यू और टी की वैल्यू पुट कर देंगे तो हमारे पास जो फाइनल आंसर आएगा I equals to one by four log of, ये मोड में चलता है, mod two plus sine x minus cos x, क्योंकि टी हमने sine x minus cos x let किया था, डिवाइडेड बाय टू, और माइनस हो जाएगा तो माइनस साइन एक्स प्लस का कोज एक्स, ये हो गया, माइनस का वन अपॉन में root two tan inverse of, अब u की value sine x plus cos x, sine x plus cos x, और डिवाइड में हमारे पास रूट टू प्लस का integration कांस्टेंट सी, तो हमारे पास ये आंसर हो जाएगा। अगर हम ऑप्शन चेक करेंगे तो हमारे पास ऑप्शन फोर जो हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा, वन अपॉन में four L N two plus sine x minus cos x divided by two minus sine x plus cos x minus का वन अपॉन में root two tan inverse of sine x plus cos x divided by root two plus c. यही हमारा फाइनल आंसर है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।